आदर आदाब अभिनंदन आभार नमस्कार मैं सोम नात मिश्र टॉक्शो विट सोम में आप सभी का स्वागत करता हूं जैसा कि आप सभी जानते हैं टॉक्शो विट सोम का विजन युवाओं को उनके मनपसंद छेत्र में करियर सलाह देने का है एक्सपर्ट होते हैं SME होते हैं उनको बुलाते हैं उनके डोमेन के एक्सपर्ट को आज जो हमारे आती थी हैं हमारे लिए बहुत सवभागे की बात है कि वो हमसे जुड़े और अपना कीमती समय हमें दिये इंडस्टी में सबसे ज्यादर जो फेमस इंडस्टी है वो हैं बॉलिवट उसमें भी अगर आप देखें तो छोटे बच्चों के लिए जो एनिमेशन वर्ल्ड है उसमें एक जाना पहचाना नाम है करेक्टर है मोटू पतलू मोटू पतलू के डारेक्टर 22,000 बुक को इन्होंने चितरांगन किया है साथ में 800 कॉमर्शियल एडवर्टिजमेंट के लिए सर डारेक्ट किये हैं लिखे भी हैं 1200 लाइफ कॉर्परेट सोज किया है सर ने ट्रेवल सोज, टीवी फिक्षन सिरियल्स एनिमेशन वर्ल्ड में जाने माने चेहरे जिनें किसी भी परिचे की जड़त नहीं है लोग मोटू पतलू का नाम लेते ही सर को जान जाते हैं, सर का नाम लेते ही मोटू पतलू और सारे इनके किये गया कैरे को समझ जाते हैं सर ने दो मूभी छोटी मूभी जो है खोज और डार्क मीरर पहली बार इंडस्टी में मुबाइल फोन का यूज किया गया कैमरा का इसकी रिकॉर्डिंग के लिए ये सरे सर को ही जाता है सर को बहुत सारे रास्टिये और अंतर रास्टिये एवार्ड दिया गया है इसके अलाबा सर को डिगरी अफ डॉक्टरेट के उपाधी दी गई है विक्टोरिया ग्लोबर इन्वर्सिटी यूएसे से मैं ज्यादा समय ना लूँगा कि मैं ज्यादा से ज्यादा चाहूंगा सर बोले और हमारे देखने वाले विवर्स सर की एक-एक सब्दों से सीखे उनका मार्ग दर्शन हो तो आईए आप लोग के साथ मैं स्वागत करता हूं डॉक्टर हरविंदर मानकर जी का सर स्वागत है टॉक्षोविट सोम में नमस्कार यह तो मैं में बहुत सभाग की बात है कि आप आए आपने अपना समय दिया इस मेरे सो के लिए और युवाओं को आप अपना मांग दर्शन करेंगे अप यह बता है कि आपको आपको काटनिस्ट में एनिमेशन वर्ल्ड में जाने का आ कि कभी कोईले से कभी चॉक से कभी पठरी पे कभी पैंसिल से तो दीरे दीरे वो शोंग था जो उस जमाने में ना दो आपके कंप्यूटर हुआ करते थे नहीं कोई और साधन होते थे तो उसमें मैगजीन साती थी मदूमुसकान पराग नंदन चंपक लोट पोटो मैंने तो पहला मोटू पत्लू पनाया था उस समय बोजे मुका मिल गया किसमस से कुखिए वो उस समय से वो शुरू हुए तो है ज़े पुब्लिकेशन में ही ज़े काल्टूनिस्ट काम जबता था मुदूमुसकान में भी काफी करेक्टर्स हाई कॉमिक्स बहुत दिये नूतन कि बहुत जाते हैं वो चलते रहते हैं जो लोग अपडेट नहीं हो पाते फिर वहीं के वहीं जहां तक होते हैं रुप जाते हैं मेरे खुश किस्वती रही कि मैं अपडेट बहुता चला गया और उसके साथ विटूरी एनिमेशन में अमने वोटू-बगलो बनाया फिर पप 45 साल से लिख रहे हो तो वो आपकी रगों में बस जाता है वो आपके ब्लड में एक तहांस के शामिल हो जाता है उसके लिए आपको सुछना नहीं पड़ता तो बस तरफ कहना यही है कि जो भी काम करो इसलिए नहीं करो कि यह चाहिए इसलिए करो कि आपको काम करना है लग समय के साथ चलना आता है जिने समय की कदर करनी आती है वही इंसान सफर होते हैं वो चाहे आप हो चाहे मैं हूँ चाहे कोई भी हो इसमिया अपने वक्त को एक टार्गेट दीजी एक गोल दीजी अपनी जिन्दगी को सिर्फ सो कर लेट नाइट फिल्में देखकर गेमें खेल कर और अगर आपने उस पर ही आपको विताना है तो फिर आप दूसरों को सुनते रहा जाओगे मैं चाहता हूं कि जो यह सुन रहे हैं या देख रहे हैं कल वो इस लायक बने कि उनको लोग देखी हो सुने तो यह मकसद हल होता है आपके शो का भी और उनकी जिंदगी बहुत कि भी घर में जिस घर में भी छोटे बच्चे हैं मोठू पत्लू का नाम लो तो वो दोनों के चहरे याद आई जाते हैं बिल्कुल सही तो यह बता है कि जैसे आपने एक नया अविस्कार किया मोबाइल केमरे से आपने खोज मुवी बनाई और यह बनाई तो इन सब का हol available कि लोग अकसर मेरे को एक्सक्यूज देए लगे कि हम बहुत आकत वार रहे हम में बहुत अकल है अगर अगर मेरे पास कैमरा होता है अगर मेरे पास हाई-जौस लाइट होती हैं मैं उपड़े स्टूडियो में शूट करता तो यह आगर एक्सक्यूज आते हैं तो फिर सिर्ट में किला कि वाइंट था वैर और एकस्पेरिमेंटर मेंArt प्रमण सेर मेंगे थासि अजिन नहीं उसम्टानी पूरा म्यूजिक है तीन गजलें उसके अंदर बहुत कुछ है उसके अंदर तो वो अपने आप में कहानी है कहने का सिर्फ जब वो काम करना चाहो तो आपको जुरूरी नहीं सारे साधन उपलब हो आप कहीं बारी कम साधनों में भी बहुत अच्छा काम कर सकते हैं जब कोई आज हम हवाईजाज पर या एरोप्लेन पर उड़के आप दुनिया किसी कोने में जाती है लिकिन जिसने पहले बनाया होगा ना तो उसने ऐसा हवाईजाज नहीं बनाया होगा वो कम साधनों में उसने टियारा तीरा तो आपको कोशिश क्रेटिव वर्की करनी जाए जब तो आपको फिर कोई एक्स्कीुज नी होता है और मेरा तो मोटर ही है जो काम मेरे को आता हो तो मैं करत भी करता हूँ कि पानी का गिलास उठाके निगिया सर कोई जिंदगी में सारे काम पैदा होके पेट से नहीं सिंगिया करने पढ़ते हैं और काम करने से ना कोई चोटा होता है ना किसी का सर जुपता है क्योंकि कद बड़ा नहीं करते एडियां उठाने से कद बड़ा नहीं करते एडियां उठाने से कद ऊचे होते हैं सर जुपाने से जब आप हलीनी में आते हो विनमरता में आते हो सीखते हो दूसरे को रिस्पेक्ट देते हो उससे अगर आपको किसी से कुछ लेना है तो आपको जुपना ही पड़ेगा अकड़के आप किसी से को पूरा कंवाल पर से बिल्कुल सही कासरा अपने तुसरा हमारे जो युवा जो चाहते हैं कि अगर कार्टनिस्ट में अपना कारियर बनाना चाहें तो उनके लिए बेसी कुछ कॉलिफिकेशन होती है कुछ ऐसा कि यह करके आओ फिर मिलेगा या फिर कुछ क्रेटिविटी बना के लाओ क्या होता है उनके साथ? लोग और सीधे तनखा कमाना चाहते हैं तो अगर आप अर्निंग भी चाहते हैं और सीधे आएंगी तो नाचुलिए आपको प्रिपेर होना ही पड़ेगा ऐसी बहुत सारी जगाएं हैं जहां अच्छे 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 अनिमेशन सिखाया जाता है 3D भी सिख अच्छे अनिमेशन की कुछ कोर्स कर लेंगे और क्या क्या चांसे जह मतों किस किस डोमेन के लोग इसमें त्यारी कर सकते हैं कैसे आ सकते हैं पहुत फील्ड में बहुत कुछ होता है हर फील्ड में बहुत कुछ होता है आप सिर्फ एनिमेशन ही होता है उसमें स्क्रिप्ट होता है उसमें स्टोरी बोड होता है उसमें करेक्टरिजेशन मनाना होता है अगर आप एनिमेशन की बाद एनिमेशन के फिल्म में भी यही ह करेक्टर बनने के बाद उनकी ज़िए हर सारे कामें कादमी नहीं कर दो इसलिए बहुता है कि हर अलग अलग डिविजन के लोग होते हैं तो आप अगर किसी भी फील्ड में आपको अपना फोटे लगता है असानी लगती है और आपको रगता है कि यह काम में ज़्यादा अपना फोटो भी डिसाइड करें कि मुझे इसमें जाना है तो इसको अपरचुनिटीज कैसे मिलेगी में स्टार्ट कैसे करेगा वो यह तो अब क्या यह तो कुछ सवाल अब रहा नहीं ना क्योंकि इंटर्नेट पे सब कुछ है दुनिया भर के अनिमेशन केंदर हो टीव में अनिमेशन स्टुडियों मुंबाइब हैं है इधराबाद में वी तो आपको ना कम आ इनिमेशन नहीं करते हैं भी अटोबे जरे regulators सीधे तो आप नहीं आपको आपको आगे बढ़ते हैं से बात करते हैं तो वह खेह दो आपको दी तो आपके साथ काम करना चाहे कि वह चाहे कि आपके साथ जुड़के काम करना क्योंकि आप अनुभवी हैं तो ऐसा कोई उपर्चुनिटीज है उनके लिए आते हैं लोग लेकिन वही है ना हमारा चैनली माया स्टूडियो बंबई के अंदर जहां पर सभी यह बनता है मोटो बदोगी अगर मैं बात करूं तो उनको वहीं संपर करना पड़ेगा माया वालों से केतन मैता जी से अनीश जी जो भी वहां पे बड़े हैं वहीं लोग उन कैलिवर आपके अंदर अच्छा है आप उस काबिल हो तो क्यों नहीं वो क्यकि शिपारिश और नाम से आपका कोई काम नही होता JUST क Его काम होता मैं आपकी टाकत काम होता है आपकी काबलिए तो अपने बल्पे अपनी पूरी इमानदारी अपनी पुरी ताकत से अपने पूरे विश्वास से जाईए अगर आपको लगता है कि आप काबिल हैं अगर नहीं भी हैं थोड़ी कमियां भी हैं तो पर जाती है पोजिटिव होना चाहिए आपको हमेशा सोचना चाहिए आप कर लोगे अगर आप कर लोगे, सोचोगे तो कोई काम मुश्किल नहीं होगा अगर आप सोचोगे ये बहुत मुश्किल है तो फिर कोई काम आसान नहीं हो बिल्कुल तभी आज आज आपने तो सब्सद्ट आपने जैसे अब 22,000 किताबें जिसका चितरांगर किया है तो यह तो counting बाद में की जाती है जब हो जाता है तो हमने तो एक इंट इन में सो सो किताबे भी करी है वो एक वर्थ करना है तो वर आडर के ऊपर होता है मैंने सारा काम आडर पे किया है मैंने शूकिया कोई काम किया नियाज था अच्छा पुब्लिकेशन है उसके जब दिन कि आपके यहां शीब होती है अपकी ऐसा नहीं आप अकेले ही बना रहे होती आप एसाथ कुरा एक स्टुडियो होता है करते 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 उस संब काम कर रहाएं पैसे मिल रहें बड़ा सिंप्ली और इमानदाद जवाब दे रहा है तो जब आप शालों के बात देखते हो की मैंने किया आउ raped करते है तो आपको समझे آँा है कि 1000 गूप हो गई के 10000 गूप फिर उसके उपर अगर आपको वोगी आवाड मिलता है यह उसको नॉलेज में लिया जाता है तो यह तो उपर वाले काया हो आप नहीं हमने सिर्फ काम समय चैनला हुछ आज भी कर ला मैं तो आज भी बनाता ही हूं 22,000 वाइसे तो नमबर हो गया है तो एसे तो 25 पी उपर चलिगे होंगी यह जब काउंट किया गया था उसी वो तीन साल हो चुपी तो हो गया है कि एक अवार्ज हो के इंडर एक अन्दाज है कि जब एक अवार्ज शो के इंटर रिकार बुक के लिए उन्हों लोगोंने काउ बिलकुल जहाँ, सर आप मल्टी डोमेन टालेंटेड मैं कह सकता हूं कि आपने जैसे जनरली मैं देखता हूं आज के युबाओं को मैं खुद अपनी वी बात करो तो हम एक पार्टिकलिट डोमेन में होते हैं तो बुक्स में हो गए है या फिर अड़िजमेंट फिल्म्स बन पर तोूमें हैं यह अन्दर यह आपके अंदर होता है कि आप किसी चीज को लिख भी सकते हैं सब्सक्पनार है मैं लिक भी रुकद्रा हूँ और आड़िस्ट भी खोदूं थो यह चीजे बाई चाहां शूपर्वाले ने मेरे अंदर डाले हैं औरोमें भी डाली होंगी त के लिए आप के लिए बनाया कि अगरा है कि अगर आप कर सकते हैं पता हो जाता है है तो है तो आप कर सकते हैं अज के योगा जिनौ इसे हो ड्okा उपस्या हो जाते हैं gefल Engel आप तो तुरंत चाहते हैं पैसा कमाना स्टार्ट करते ही इनकम सुरू हो जाये तो जैसे उनके लिए क्या है कि प्रैक्टीस हो गिए आपने कहाँ डेडिकेशन हो इससे होना चाहिए इसके अलाबा जैसे अभी को विट समय में और दो सालों की हम देखे तो को वीड में बहुत ज़्यादा इंपक्त पड़ा है मैं कली कहीं पर रहा था 2500 करूर्स का इंपक्त पड़ा है बॉलिवूड इंडस्ट्रीज को तो अभी भी ऑपरचुनिटीज है या अभी थोरा सा डमाडोल इस्तिति है स्तितियां कभी भी डमाडोल नहीं होती हलात हमेशां गेंश्टी रहते हैं मैंने कहना एक्सक्यूज हमेशां आपको आप सिंपथी गेंद के लिए बोड़ा है हलात अगर कोविट से पहले चले जाओ तो तबी तो रोई रहे थे लोग की बिजनस नहीं है बिजनस नहीं है काम यहीं चलता रहेगा पूरी दुनिया में अब इतनी पॉपुलेशन्स है हर आदमी आप संतोस्त में ही कर सकते हैं कुछ चीज़े आपकी मेहनत पे हैं कुछ आपके लग पे हैं कुछ आपकी किसमत में लिखी हुए वो चीज़े मिलकर ही आपको एक मुकाम मिलता है प्राबलम यहां है कि हम उस मुकाम को भी इंज्वाय करने की बज़ाए अपनी जो विशिज है जो हमारी डिजायर है उसका मूँ बहुत बढ़ा कर दिया आपको एक लिमिटेशन है ना आपको एक काम करना एक ताक अगर आज मैं बोलू कि मैं मुझे राष्टपदी बना दे जाए प्राइमिस्ट्र बना दे जाए ऐसा नहीं होता है कि मैं तो कुछ भी करता चला जाओंगा तेकिन अगर मुझे बनना है तो अपने आप उद्रत मिर को उस रूट्स पे ले जाती है आपको उस जगा पर जाके छोड़ देती है और फिर आपके बुद्धी और वेक आपको ये तै करता है कि आपको कुछ सा रूट आपके लिए अच्छा है कुछ सा आपके लिए बुरा तो कोवीड आने से कोवीड आने के बाद भी अगर हम नहीं सुद्रें तो फिर हमें ऐसे बड़ा लानत हा मेरे उपर होनी जाए क्योंकि उसने पुद्रत ने तो हमें सब कुछ समझा दिया कि हम कहां गलत थे हमें पुद्रत का कोई फेड उधा नहीं छोड़ा हमें नदियां गंदी कर दी हमने सड़कें पर बाद कर दी हमने पहार काट डाले हमने कोई जगा छोड़ी पानी के स्रोत खतम कर दी है, हमने सब कुछ मुफ्त बांटने का इस सिल्सला शुरू कर दी है जब कि इस दुनिया में सबसे महगा वो है जो मुफ्त होता है मैं एक बड़ी माँ, अगर आप देश को लूट के खाना चाहते हैं तो वो आपका देश है कभी भी मुफ्त कुछ मिल ही नहीं सकता इस देश के आंगर या जुनिया के किसी देश में मैं आप से दोर पे किसी दे रहा हूँ, आप मुझसे दोर पे लीजिए जब आप मुझे मुझे मुफ्त देंगे तो आप उस दोर को कवर करने के लिए कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कुछ तो ऐसा करेंगे जो सारी स्थित्री गड़ बढ़ा जाएगी आपके तो आने वाली पीडियां हम बरबात कर रहे हैं आप मुफ्त कोरी की आदत हमेशा लेड़ गए अगर युआ यह सोचता है कि हमें कोई चीज मुफ्त मिनती है तो कुछ हो है हर चीज का दाम अदा की अगर यह देश नहीं रहेगा तो यह कुछ नहीं रहेगा हाज आपने मारे में सेल्फिश हो सकते हैं आज आप यह सोच तक है मेरे घर में बिजली मुंफता है मेरे घर में पानी मुंफता है मेरे घर में जब कुछ नुखता है कि लिए जग भी पूखा रहा है भेला है देश के लिए भी सोचना चाहिए यह मैं सोचो ना देश हमारे लिए क्या करता है, बहुत कुछ करता है, तो हमें अपने इसी तरह अपने बिजनेस, अपने काम में उमीदे बहुत हैं, कि हमारा जो भी सुबह नाश्टे से लेके मरने तक का, जीने तक का, जो भी है, वो गोर्मिट करे या कोई आके करे, नहीं करेगा, आपको अपनी पैरों पे खुद खड़ा होना, अपनी कमाई खुद करनी होगी, अपने कैलिवर को खुद चमकाना होगा, फिर आप घरब से और बड़े अपने आतनी सम्माहन से खाए, बिल्कुल चाहिका, आपने, उस किसी का भी वैल्यू होने पे लोग उसको फ स्किल आपने होना चाहिए, भाशा का कोई महत्त नहीं है, भाशा से नहीं फरिक पड़ता, आपको इंग्लिश आती है, नहीं आती है, और्गु आती है, नहीं आती है, हिंदी आती है, आपको पॉन्फिडेंस और आपकी जो जीके है और आपको हर चीज को समझने की अंदर अगर एक इच्छा और जनूर होना चाहिए मैं दुनिया के हर कोने में शोज करके आया हूं जहांकि मुझे भाषाएं भी नहीं आदे नारवे के अंदर हम लोगों ने बहुत चांद के नारवेरियन में इंट्रिव दिये मुझे मुझे कुछ समुन में नहीं आ रहा था लेक को आंसर चाहिए तो यह उसकी समस्सा है वो कैसे सुनेगा मैं कर देखिया हो जाए जहां भी मेरी वरक्षा पे मैं आज तक हिंदी में की हम बहुत कि मेरी भाषा है मेरे देख की भाषा है और मैं कमटरेब लोग स्किए और यही रीजन है चाहिए तक हो जबनी करता हो कि मुझे अपने भासा पे गढ़ है और मैं भी इसले ही इनग्री वाले इंग्रें में बोल के पराउड फीर करते हैं वो हिंदी में क्यों नहीं कोश्चेन कुष्टे हम से बिलकल बिलकल कोई लडाई नहीं है नहीं तो इसी भाषा को नहीं ल है और दो भी अच्छी है मंगर जिस भाशा में आप जो मदर टंग है आप इसमें इन Sankosh बोलिए आपकी काप्लियोत है आप की काम और आक शिखिस्किल है उसी जये जब बहुत शहीं स्किल्षिस के nord बहुत लोग को ट्रेवल सोज नहीं पता है अपने ट्रेवल सोज भी किया है तो ट्रेवल सोज होता है कि उसमें क्या स्कोप्स है पता है कि जब हम किसी बी जगा के बारे में जाके उसके उन्दर उसका नेचर उसका जो विरframes है वहां के मौन्यॉमेंट से उसको हम कैपचिर करके लोगों को पताते हैं तो आम दुनिया देखने चलते हैं, हमने हिंदुस्तान भी नहीं देखा। और अगर आप दिली में रहते हैं, तो मैं दिली वालों से पूछता हूं तो आजे लोगों नहीं दिली भी नहीं देखिए, अभी तख लाल किला भी नहीं देखा हो आँ दर जाओं। वो और आफ जीन की विदासत होती है उसका बहुत खुर्त सवाल होता है Remi Church मॉंबई के Gateway of India के खनद्धीक पेस्ट ता है is девi-का तैस्ट है अगर आ एक अलग ऐग एज अगे तो अगophyर्छ थे यह जाते हो तो एंप्ट मैं और ओ्चावर अपक्शोस नोगों से लिलो, उन लोगों का संचीट, उन लोगों की बाशा, विलोगों का खाना, विलोगों का बहवार, वो आप कै। आप पranchure करके, होम tv य और इसकْवरी पर अपनगी वहें वह के लिए और है तो उनको कहतों कह चाहिए पर रिकुजिस्ट कहा चाहिए कुछ अच्छे बच्चों के गाने शूट वो ट्रैवल शूट और अच्छा करेंगे तो में भी डिस्कवरी में भी होम टीवी में और बहुत सारे चैनल्स हैं वो आपको कुछ ऐसा क्लिक हो जाए आपसे तो आपकी जिन्दगी बदन तो चाहते हैं नहीं आप गए हुए हैं आम लोग की धारना होती है कि जो कार्टून हम लोग देखते हैं इमेशन वर्ल्ड में मोटू पतलू की ही बात करूं तो यह एक है कि आपने खुछ से एक सोचावा काल्पिनिक आपने बना दिया लेकिन हम किसी जनरली किसी आर्टिस्ट को यूज नहीं करते हैं पीछे होता है हजूर आप किस आर्टिस्ट की बात देंगी मान दीजिए अगर अभी अभी इस समय लेटेश दो चल रहे हैं दबंग चल रहा है तो सुनमान खान इसमें इसमें इसमाल किये गए ऐसा नहीं है और उसके बाद वो सिंगम का भी बनवा है अगर आप करेक्टर जूज करते हैं तो उन से जाज़त लेनी पड़ती है वो इन्वाल हो जाते हैं आर्टिस्ट या जो भी लोग है फिर उस पर कापियाइट आता है फिर आपको पैसा देना पड़ता है तो वो बहुत सारी उलजने इतना सान लेटा लेकिन काल्पनिक चीज तो आपके अपने हाथ मे अरिजनल बंदे के साथ आप नहीं खिलवा लेका सकते हैं आपकी बायोपिक वारा काम आप करेंगे तो तो आपको सोस के करना पड़ेगा उसकी इमेज करा लेक्टर लेक्टर लेते हैं तो आप बन जाते हैं किसी ना किसी इमेज से बन जाते हैं इसलिए काल्पनिक अगर आप अच्छी तरह से लिखना चाहते हैं मेकिंग में फरक हो जाता है वो लोग जो है वो कंटेंट को बहुत पहले ही धंग से आन पेपर ज्यादा मेहनत करते हैं हमारे यहां ऑन स्पोर्ट ज्यादा मेहनत होती है वह दो फरक है थोड़े से आप अच्छी वेब सेरी हैं हमारे यहां तो आप अच्छी वात है वरना हमारे यहां जो होता है या को श्टार होता है उसके कहानी बुनी जाती है वहां कहानी के ओपर ही तोड़ा सा फरक है लेकिन आप फरक हो गया तो ऐसा नहीं है हमारे यहां बहुत बढ़िया फिल्में बनते हैं ऐसा ज्यादा तो जो यूबा अभी ओटी ती बहुत फेमस हो रहा है अपने आपने के चक्र में जो भी है तो जो यूबा ओटी पर काम करना अपने मोबाइल से रिकॉर्डिंग की वहां काम करना एक्टर के लिए तो सेम प्लेसे सब हैं या कुछ डिफरेंसे हैं उसमें जो आप प्रपर धंसे जहां करते हैं तो वही अच्छा तो सूलन तो जो टेक्निकल त्रीका है वही होना चाहिए पर वह तो करोना के चक्कर में कर लो भी दर ओदर जादा हो गया है वाकी चोटा बाडा कुछ नहीं होता है निकिन हार चीज के वैल्यू अपनी अपनी औंँ अपनी वैल्यूजस है और शीमाहल का अपना बैलियूस है बढ़ी फिल्मों का अपना वैल्ई। ओहार चीज का 150 दुनिया में एक ही चीज के बीच बरांड आते हैं, ऐसा तो नहीं सारे खराब होते हैं, अब एक साबन ही लेने जाएंगे, डेड़ यार साबन आपको मिल जाते हैं नहाने के, तो आप क्या बोलेंगे, बाक्की एक आपने ब्लक्स ओढ़ा लिया, तो लाइव भाई खराब तो आपकी पसंद है, आप क्या करना चाहिए, अच्छी बात है, ओटी दीविटे उल्टा उन लोगों को भी काम दे दिया, जो चाले काफी टैम, फिल्मों में लिमिटेशन है, दो तीन गंटे, लेकिन वेब सीरिज में तो लंबा स्कोप है, दस-दस एपिसोड का तो, सब अच्छा है, कोई चीज खराब नहीं होती है, खराब आप अपनी प्रफार्मेंस से करते हैं, आप अगर खराब एक्टिंग कर रहे हैं, तो खराब है, बस सिंपल सी बारत, खुद पर धिहान दीजिए, फोकस अपने ओपर कैमरा लाइए, ना कि आ लोगों की बल्टियां सिंपमेंस अपने पाम करना वज़ा हैं, आपने बटा दिया है, बनोुच बहुत करना चाहता हूँ है, तो उस यूवा को पहले क्या करना चाहिए, कैसे प्रोसेस्ट फॉर्लो करना चाहिए? वो सेमी परसेस है, उसको भी पूरा काम करना पड़ेगा, बैसे नहीं आप मुठाएंगे और सीधे मुंबई भाग जाएंगे तो वो काम नहीं चाहता आजकल, आजकल आपको जो भी करना है वो प्रपर आपको प्रिपेर होकर जाना चाहिए, वरना आप अपना पैसा समय दो प्रपर सही जगाउं पर जाया चाहिए, आरे न्दी करके जाना चाहिए, कौन सी एज़सी है, कौन सी लड़कियों को वैसे ही किसी को विश्वास करके और यह सिरफ स्क्रीन टेस्ट के बहाने में ना जाएं और जाएं, तो साओ से में किसी को भाई दोस्ट नी स्थी को कि जाएं कि अच्छा है बुरा है वक्त का कुछ पता नहीं चलता है और आपको प्रफ पर पर लिए एक अच्छा होना चाहिए और किसी को भी खुद पैसे देके अगर आपको कोई रोल दे रहा है तो वहां बिल्कुल नहीं जाना चाहिए समय दीजिए वापको मुर्ख बना र हैं सीधे कोई आपके घर से उठा के आपको जो रहन नहीं बनाएगा और आपको लगता है कोई बनाएगा तो या तो किसमेंट अच्छी है तो आप बनेंगे वरना घलत भी लोग है और हर तरह की लोग हर जगा पाये जागें जीजी मुझे पता है कि आप बहुत बीजी है और इस बीजी समय में आपने हमें समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यबाद अंत में जाने से पहले हमारे युबाओं को आप क्या कहना चाहेंगे मैं सभी युवाओं से सर यही कहना चाहता हूँ कि पाना है गरमंजिल को तो अपनी सोच को बदलो कश्तियां बदलने से कभी साहिल नहीं मिला करते हैं अपनी सोच बदलो अपनी फोकस रखो अपने भरोसा रखो इमानदारी से चलो लांग रूट से चलो बेशक लेकिन सेफ चलो और आप जो करने जा रहे हो पहले पता होना चाहिए आप क्या करने जा रहे हो इसके माइनिस प्रॉंट भी चेक परो और जिंदगी में कभी हार भी जाओ तो कोई फरक नहीं पड़ता जुरूरी नहीं कि सभी के सभी फरस्स आते हैं माना इस दुनिया में प्यार जु जरूरी है मगर एक बड़ी जीस से पहले मेरे दोस एक छोटी सी हार जरूरी है जो हमें अपना उकाद दिखाती है हमारे अपनी वैल्यू दिखाती है हमें अपना खोगी शीशे के अंदर सबको अपनी सुरत बहुत सुन्दर लगती है मज़ा तो तब है जब दुनिया का ही तो वो उसके लिए मजबूत इरादों के साथ उतरिये इमानदारी से उतरिये सफलता मिलेगी ही मिलेगी यकीन रखिये नेक्टिव नहीं होना है पोजिटिव रही और अगर किसी तरह मन मताबिक चीज नहीं भी मिलती है तो यह उस उपर वाले पर छोड़ दीजिए उसने के लिए मुझे उमीद है कि इस इंडस्ट्री में एक्टिंग वर्ल्ड में आगे बढ़ेंगे और आपका हमेंसा सुक्रुजार रहेंगे बहुत-बहुत धन्यबाद कि अ